देवी शक्ति आराधना का महापर्व शार्दी नौरात्र को देश भर में बड़े धूम धाम से मनाया जा रहा है 36 गड की माता धूमावती की महिमा भिया प्रमपार है यहां भक्तों की मुरादों को पूरा करने देवी मा घने जंगलों के बीच में विराजमान है माता धूमावती को इस्थानी और ग्रामवासी धुंधी दाई धुंधेश्वरी देवी के नाम के अलावा और भी कई नामों से आहवान करते हैं यहां देवी मा और भक्तों के अटूट प्रेम का प्रत्यक्ष उधारन भी देखने को मिलता है देवी माता के दर्शन से मन की मुरादे पूरी हो जाती है इसकी ख्याती इतनी प्रशिद्ध हो चुकी है कि समूचे चतिसगर से लोग देवी मा का दर्शन करने के लिए बड़ी संख्या में यहां आते है मा धुंदीदाई महमाया मंदिर समीती बासा जाल के सनरक्षक सेतु खुसरो और शध्धालों ने बताया कि मा धुंदीदाई बक्तों के लिए कुल माता और आराध्य देवी के रूप में पूजी जाती है और हर दिन यहां माता के दर्शन के लिए हजारों दर्शनार्थी आते हैं बहुत कम रहते हैं यहां अपना आस्था के इंद्रमान करके यह सकती की पुजा करते चले आ रहे हैं पहले यहां भीडभार तो बहुत कम रहते थे लेकिन समय के परिवर्तन के साथ साथ लोगों काना जाना हुआ और पुजा पाठ में भी वडिहा से अपना नियम पदती समीतिक द्वारा किया गया जिससे लोग अपनी कामरा लेकर आते हैं और जब उनकी कामरा पूरा होता है तभी लोग आते हैं और यह एक राजम आता है पहले समय में राजा महराजा जो लोग थे उसमय गाड़ी भैसा नी था तो अपने घोड़ा के माध्यम से बैठ कर इस देवी में दसाहरा पावन पर पूजा पाठ करने आते थे धुंदिदाई महमाया मंदिर लोर्मी कोटा मुख्य मार्ग पर ग्राम बासा जाल में इस्थित है जो लोर्मी से महज 16 किलो मिटर की दूरी पर है